हालो बच्चों आप लोग कैसे हैं तो देखिए हम आपको रस की परिभाशा रस की अंग को बले आपको पहले पला दिया हैं तो रस के मुख्य रूप से चार अंग परमुख हैं अस्थाइभाव, विभाव, अनभाव, शंचारी भाव अस्थाई भाव को हमने आपको पहले बताया है आज हम आपको विभाव के बारे में बता रहे हैं विभाव क्या है जो व्यक्ति वस्तु परिशितियां आद यास्थाई भाव को उदीप्त करती हैं या जगाती हैं उन्हें विभाव कहते हैं अर्था जब हम किसे नाटक या कावि को पढ़ते हैं, तो हमारे मन में जो भी भाव पर शुतिया आते हैं, उन्ने हम विभाव कहते हैं, उन्हें कि दो भेद होते हैं, पाला है आलामन विभाव,दूसरा है दूपन विभाव, अलंबन विभाव क्या है अस्थाई भाव जेन व्यक्तियों वस्तु आदिका अलंब या सहारा लेकर अपने को प्रकट करते हैं उन्हें अलंबन विभाव करते हैं अर्था जब हम किसी नाटोग या कावि को देखते हैं तो हमारे मन में जो अस्थाई भाव का ये किसी व्यक्तियों का असहारा लिया जाता है तो हम उसे अलंबन विभाव करते हैं इनकी दो रूप हैं पहला है आस्रे दुसरा है विशे आस्रे क्या है जिस व्यक्ति के मन में रतिया दसाई भाव उत्पन होते हैं उन्हें आस्रे कहते हैं अर्था जैसे सकुन्तिला को देखकर दुसरांड की मन में जो प्रेम का भाव पैदा हुआ है वो आस्रे कालाता है विशे क्या है जिस व्यक्तिया भश्ति के कारण आश्रे के मन में रतिया दस्थाए भाव उत्पन होते हैं उन्हें विशे कहते हैं अर्थात नाटक को देखने के प्रस्चात हमारे मन में जो भाव उत्पन होते हैं वो विशे कहलाते हैं अगला देखिए उद्दीपन क्या है। भाव को दित करने वाली वस्तवी चेश्टायें आज को उद्दीपन विभाव कहते हैं। अर्थात जब हम किसी काविकों पढ़ते हैं तो हमारे मन में जो प्रसंता इत्या दिभाव उत्पन्न होते हैं वे उद्धीपन दिभाव का लाते हैं अगला देखिए अनुभाव है तो अनुभाव क्या है आश्रेगत आलंबन की उन्चेश्टाओं को जो उन्हें अस्ताइभाव का अनुभाव कराती हैं उन्हें अनुभाव करते हैं इनकी चार रूप हैं पहला है काईक अनुभाव दूसरा है मानसिक अनुभाव तिसरा हारी अनुभाव और चौथा है सात्यक अनुभाव तो काईकन भाव क्या है? आँख, भाव, हाथ, आज़ सरीर की अंगों से दो चेष्टां की जाती हैं, उसे काईकन भाव करते हैं मांसिक चेष्टाओं के द्वारा जो कार की जाते हैं, उसे हम मांसिक अंभाव करते हैं वेश्भूसा सी जो भाव दिखा जाता है उसे हम आर्यान भाव कहते हैं सरीर के सहज अंग के द्वारा जो कारी होते ही वो सात्यकन भाव कह लाते हैं देखे, संचारी भाव क्या है? हास्रे के चित्ति में उत्पन्न होनी वाले और इस्तिर मनोबिकारों को संचारी भाव कहते हैं. अब आइए देखे, रस और उनके अस्थाई भाव कौन-कौन से हैं? तो देखे邊 पाला रस स्रिंगार रस है इसका स्थाई भाव रति है दूसरा है हास रस इसका स्थाई भावा हास है तीश्रा है कलु रस इसका अस्थाई भाव सोक है चौता है राओदरस, इसका स्थाइबाव क्रोध है, पाचवा बीररस, इसका स्थाइबाव सा है, सटमा वियानेगरस, इसका स्थाइबाव भय है, सातमा है विवचरस, इसका स्थाइबाव घिना है, आठमा है अदबोत रस, इसका स्थाई भाव विश्मे है, नौमा है सांत रस, इसका स्थाई भाव निरवेध है, दसमा है वात्सल रस, इसका स्थाई भाव वस्तल या प्रेम है, इग्रामा है भक्त रस, इसका स्थाई भाव देवता विश्यक रती है अब आईए देखिए आपको एक एक करके सारे रशों को परिभासा उद्यान की शाद बताते हैं तो पहला देखिए स्रिंगार रश स्रिंगार रश क्या है नायग नायक्या की चित्ति में रति नमका साहिभाव अनुभाव और संचारी भाव का जहां स्रिंगार रश होता है इसके दो भेद हैं पहला है स्रिंगार दूसरा है भी योग स्रिंगार स्रिंगार क्या है जहां पर नायक नायक्या की मिलन का बढ़न होता है वहां सायोग स्निगार होता है जैसे एक जंगल है तेरी आँखों में मैं जहां राह भोल जाता हूँ तो किसी रेल सी गुजरती है मैं किसी पुल साथर थराता हूँ इसमें असाइफ आउरती है आसरे नायक है विशे नायका है रीस सी घुजरना अनभाव है कापणा इत्यादी संचारी भाव है तो दुसरा देखी वियोक सिंगारश वहा होता है जहां पर नायक अउननायकय की मिलन का सरवता आभाव होता है या नायक अउननायकय एक दूसरे से परशपरदूर होते हैं महाँ व्योश रंगारश होता है जैसे हे खग मृग हे मदुकर स्रेणी तुम देखी स्रीता मृगनेनी यहाँ पर जिसमें रामल शीता को हर ले गया था उसमें भगवान राम और लक्षमल स्रीता की व्योग में खोज रहे हैं बंदरों की शहायताशे सब को जो है पश्पक्षियों से पूछते हैं कि है पश्पक्षियों है ब्रमर क्या तुमें तुमने हर्डों की समान नेत्रों वारी स्रीता को देखा है यहां परस्थाई भाव रती है आस्रे राम है विशे शीता है राम का दुख इत्याद अनुभाव है देनित आदी संचारी भाव है तो आगे बच्चों आपको दूसरा रस के बारे में हम परचे आपको बात मुदींगी दन्जवाद